हेलो बच्चों, तो आज हम लोग देखने वाले हैं चैप्टर थर्टीन, जिसका नाम है Whistles And Shaving Bristles. Whistle का मतलब होता है सीटी बजाना एंड शेविंग ब्रिस्टल्स का मतलब होता है कि जब हम लोग अपने बियर्ड को बनाते हैं, सेव करते हैं, तो जिससे क्रीम को मिलाया जाता है उसको बोलते हैं ब्रिस्टल्स। मैं यहाँ पर आपको एक इमेज बना रहा हूँ, ठीक है, कुछ इस तरह का कि जो एक होता है ना ब्रश, उसी को बोलते हैं हम लोग ब्रिस्टल्स, जिसका यूज करके बियर्ड में क्रीम को यहाँ पर लगाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस वीडियो में बेसिकली एक फैमिली है, ठीक है, उस फैमिली में पूरे बारह बच्चे हैं और उस बच्चों को जो उनके फादर हैं किस तरह से हैंडल करते हैं, किस तरह से मैनेज करते हैं, वो सारी चीज़ें इसमें डिस्कस की गई है। तो सबसे पहले यहाँ पर पूछ रहा है कि how many people are there in your family, आपके फैमिली में पूरे कितने लोग हैं। What do they do, वे लोग क्या करते हैं। What do you like the most about them, और अपने फैमिली के बारे में सबसे अच्छी चीज़ें क्या आप पसंद करते हैं। Say what makes your family specials, और आपको चीज़ें बतानी है। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या ऐसी चीज़ है जो आपके फैमिली को काफ़ी स्पेशल बनाता है। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर वीडियो को। So dad was a tall and well built man with large head. यहाँ पे जो यहाँ पे एक गिलिवर्थ हैं वो कह रहे हैं कि जो डैड थे बेसिकली वो काफ़ी टॉल थे और उनकी जो हेड थी काफ़ी बड़ा था, मतलब उनका सर जो था काफ़ी बड़ा था, ठीक है। He was no longer slim, यानी वो पतले नहीं थे, मीन्स कहने का मतलब है यहाँ पर वो क्या थे, थोड़े से फैट थे। He had passed the two hundred pounds mark during his early thirties, यानी जब वो तीस साल के थे तकरीबन दो सौ पाउंड उन्होंने क्रॉस कर लिया था, जो उनका वेट था। दो सौ पाउंड को अगर हम कन्वर्ट करेंगे तो नाइन्टी के जी होगा। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जब वो थर्टीज़ के थे तो उनकी जो पूरी वेट थी वो नाइन्टी के जी की हो गई थी। And left so far behind that there were times when he had to resort to railway baggage scales to ascertain his weight. कभी कभार क्या होता था कि वो रेलवे स्टेशन जाते थे तो अपने आप को क्या करते थे, वो तौलते थे, मीन्स अपने आप का वो वेट करते थे और पता लगाने की कोशिश करते थे कि उसकी, उनकी जो वेट है वो कितना है। But he carried himself with the self assurance of a successful gentleman. लेकिन वो यहाँ पर उनका जो बच्चा है, ठीक है, डैड को कह रहा है कि जो डैड थे बेसिकली वो काफ़ी आत्मविश्वास करते थे अपने आप पर और वो अपने आप को सक्सेसफुल जेंटलमैन मानते थे। Who was proud of his wife, जो कि अपने वाइफ पर काफ़ी गर्व करते थे, अपने फैमिली पर काफ़ी गर्व करते थे। His family of twelve children, और उनकी फैमिली में पूरे बारह बच्चे थे। एंड हिज बिजनेस अकम्प्लिशमेंट, और वो बिजनेस भी करते थे फैमिली के साथ साथ में।
Dad would walk into famous factories and announce that he could speed up production by one fourth. यहाँ पे बच्चे कह रहे हैं कि जो डैड हैं बेसिकली वो काफ़ी एक्सपीरियंस पर्सन थे, वो डिफरेंट फैक्ट्रीज में जाते थे और फैक्ट्रीज में जितने मालिक होते थे, ऑनर होते थे, उनसे बातें करते थे और उनसे कहते थे कि कि मैं आपकी प्रोडक्शंस को वन बाई फोर्थ इंक्रीज कर सकता हूँ, बढ़ा सकता हूँ। He would do it too. Dad always practice what he preached and it was just impossible to tell where his scientific management company ended and his family life began. यानी जब कहने का मतलब है कि जो डैड थे बेसिकली जब वो कंपनियों में जाते थे तो उनके ऑनर से बात करते थे कि मैं उनके प्रोडक्शंस को बढ़ा सकता हूँ। अब वो जब कंपनी के काम से उनको फुर्सत मिल जाती थी तो वो अपने फैमिली में आ जाते थे और फैमिली का लाइफ वो इंजॉय करते थे। His office was always full of children and her often took two or three of us. मतलब कभी कभार जो डैड थे वो ऑफिस जाते थे तो उनके साथ हम लोग भी जाते थे। उनके जो ऑफिस में ढेर सारे बच्चे भी रहते थे, जैसे कि बारह लोग थे हम लोग पूरी फैमिली में, तो दो से तीन लोग तो हमेशा उस ऑफिस में रहते थे उनके साथ। And sometimes all twelve on business trip. और कभी कभार जब हम लोग बिजनेस ट्रिप पे जाते थे तो बारह के बारह लोग बिजनेस ट्रिप पे साथ ही साथ जाते थे। Frequently we would tag along at his side, pencil and notebook in our hands. और हमें पेंसिल और नोटबुक भी ट्रिप पर ले जाने पड़ते थे, ठीक है। When dad toured a factory which had hired him as an efficiency expert, जब हमें डैड घुमाने लिया जा, लिए, लिए जाया करते थे, कहाँ पर? कंपनी में, जो कंपनी वाले ने उनको as a efficiency expert hire किया था। ऑन द अदर हैंड, अगर हम दूसरी तरह से बात करें, our house at Montclair New Jersey, जो उनका घर था कहाँ पर था? मॉन्टक्लेयर न्यू जर्सी में था, was a sort of school, यानी उनका जो घर था एक तरह से स्कूल की तरह था। कहने का मतलब है कि जो उनका घर था बेसिकली वहाँ पे ढेर सारे रूल्स को फॉलो किए जाते थे, इसलिए जो बच्चे हैं वो कह रहे हैं कि जो मेरा मतलब मेरा जो घर है वो बेसिकली एक स्कूल की तरह था। For scientific management and elimination of wasted motion, यानी साइंटिफिक मैनेजमेंट का मतलब कि वहाँ पर जितनी भी चीज़ें होती थी काफ़ी मैनेजमेंट से किया जाता था, काफ़ी मैनेज करके किया जाता था उसको। और उनके घर को बेसिकली एक नाम दिया गया था मोशन स्टडी। मोशन स्टडी को भी उनके घर का जो नाम है मोशन स्टडी का एक लोग बुलाते थे, मीन्स कि उन्होंने नाम दिया था। कौन दिया था? Dad and mother named it. जो उनके मम्मी पापा थे अपने घर को मोशन स्टडी का नाम दिए थे।
Each child who wanted extra pocket money submitted a sealed bid saying what he would do the job for. जब किसी बच्चे को एक्स्ट्रा मनी पॉकेट चाहिए होता है तो उसके लिए या उसके बदले उसको कुछ काम करने पड़ते थे और बीड लगते थे। बीड का मतलब कि यहाँ पे कुछ शर्तें रखी जाती थी। The lowest bidder got the contract. जो सबसे कम पैसे में काम करने के लिए तैयार हो जाता था उन बारह बच्चों में से, उनको वो कॉन्ट्रैक्ट मतलब काम दे दिया जाता था। Irregular jobs such as painting the back porch, क्या किस तरह के जॉब उन बच्चों से करवाया जाता था? पेंटिंग का काम करवाया जाता था दीवार वगैरह पे। Removing stumps from the front lawn, stump का मतलब है टुकड़ा। अगर कोई यहाँ पे बातें की जा रही है कि घर के सामने अगर कोई टुकड़ा वगैरह है तो उसको बगल में या साफ करके रखा जाता था। Were awarded on a low bid basis. Dad took moving pictures of all children washing dishes so that he could figure out how he could reduce our motions and do the task faster. Moving picture का मतलब है सिनेमा घर। तो यहाँ पे बच्चे कह रहे हैं कभी कभार जो मेरे डैड थे वो मुझे सिनेमा घर भी ले जाते थे और हमें सिखाते थे कि हमें किस तरह से फास्ट काम करनी चाहिए, कम समय में बहुत ही तेज़ी से काम करने चाहिए। Dad install the process and work chart in the bathroom. यानी डैड ने क्या किया, हमारे बाथरूम में वर्क चार्ट को क्या कर दिया, इंस्टॉल कर दिया। मतलब वर्क चार्ट में क्या करते थे बच्चे कि जो काम या होमवर्क पूरा कर देते थे उसको टिक करना होता था। Every child old enough to write, यानी जितने भी बच्चे थे वो इतने बड़े तो हो गए थे कि सब लोग लिख सकते थे। तो उन्होंने क्या किया, इनके डैड ने एक चार्ट को लगा दिया बाथरूम में और जितनी भी टास्क इनको काम दिए जाते थे अगर वो कंप्लीट हो जाती थी तो उसको वो टिक कर दिया करते थे उस काम के आगे। Dad expected his offspring to start writing at a tender age, was required to initial the chart in the morning after he had brushed his teeth, taken a bath, combed his hair and made his bed. यानी जो बच्चे थे वो राइटिंग करना स्टार्ट कर देते थे जब वो ब्रश कर चुके होते थे तो, तो ब्रश के आगे क्या करते थे, जो जो ब्रश कर चुके थे वो उसका नाम लिखते थे, ठीक है। या कोई कॉम्ब कंघी कर रहा था, अगर कंघी कर चुका होता है तो वो क्या कर रहा था, उसके आगे अपना नाम लिख दे रहा था। बात जो जो नहा चुका था वो उसके आगे वो चार्ट में नाम लिख दे रहा। तो ये सारी चीज़ें एक मैनेजमेंट में काफ़ी साइंटिफिक तरीके से एक सिक्वेंस में चलती थी उनके फैमिली में।
आगे होता है एट नाइट, रात के समय क्या होता था, each child had to weigh himself, plot the figure on a graph and initial the process chart again after he had done his homework. यानी रात में क्या होता था कि सारे बच्चों को, ठीक है, हैड टू वेट, मतलब कि वो अपना वेट करते थे और जितना भी चार्ट होता था उसको इरेज कर देते थे, ठीक है, ताकि फिर से शुरू से मॉर्निंग से इस चार्ट को फॉलो किया जा सके। Washed his hand and face and brushed his teeth. Mother wanted have a place on the chart for saying prayers, but dad, as far as he was concerned, prayer were voluntary. यानी इनकी जो मम्मी थी वो चाहती थी कि उस चार्ट में प्रेयर भी ऐड हो, सारे रूटीन थे बट उसमें प्रेयर नहीं थे, तो उनकी मम्मी चाहती थी कि उन हम लोग बच्चों से प्रेयर भी करवाएँ सुबह सुबह की, क्योंकि प्रेयर से हमें क्या मिलती है, काफ़ी शांति मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पर उनके जो डैड थे उनको पसंद नहीं था, तो वो मना कर देते हैं कि नहीं, प्रेयर हम बच्चों से नहीं कराएँगे। इट वाज रेजिमेंटेशन ऑल राइट, यानी रेजिमेंटेशन क्या होता है, एक तरह से हॉस्टल की तरह होता है। तो जो बच्चे हैं वो कहते हैं कि ये जो घर है वो हमारा घर नहीं है, बेसिकली क्या एक तरह से रेजिमेंटेशन है। काफ़ी स्ट्रिक्ट लोग यहाँ पर रहते हैं, मीन्स कि जो फादर हैं या मम्मी हैं वो काफ़ी स्ट्रिक्ट हैं, जो हमें उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करने पड़ते हैं। But bear in mind the trouble most parents have in getting just one child off to the school and multiply it by 12. Some regimentation was necessary to prevent bedlam. Of course, there were times when a child would initial the chart without actually having fulfilled the requirements. However, Dad had a gimlet-eyed and the truth usually come out. कहने का मतलब है कि यहाँ पे जो बच्चे बातें कर रहे थे, कर रहे हैं कि कभी-कभार किसी फैमिली में क्या होते हैं कि उनके जो पेरेंट्स होते हैं वो एक ही बच्चे को स्कूल छोड़ने में और स्कूल ले जाने में, ले जाने में और लाने में क्या होते हैं, बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। लेकिन अब समझिए हम लोग पूरे 12 लोग थे, लेकिन जो फादर हैं, जो हमारे पेरेंट्स हैं, वो किस तरह से इस चीज़ों को आसानी से हैंडल करते थे। और यहाँ पे फिर से एक बात कही जा रही है उन बच्चों के द्वारा कि कभी-कभार क्या होता था, इन चार्ट जो दिया गया है इसमें जो बच्चे होते थे वो काम नहीं पूरा करते थे, इसके बावजूद भी वो क्या करते थे, यहाँ पर टिक कर देते थे इस चार्ट में, लेकिन बाद में वो सच्चाई पता चल जाती थी, क्योंकि जितने भी बच्चे थे वो कि-, मतलब कोई ना कोई बच्चा वो जाके फादर से कह देता था कि हाँ इसने ये काम नहीं किया है या ये टास्क नहीं किया है, इसके बावजूद से भी ये टिक किया है।
तो आगे चलते हैं। यस, एट होम और on the job dad was always the efficiency expert. यहाँ पे बच्चे कह रहे हैं कि जो डैड थे, चाहे वो घर पे रहते थे फैमिली में या वो जॉब पे रहते थे, वो बेसिकली एक एफिशिएंसी एक्सपर्ट की तरह काम करते थे। मीन्स कि सारे जितने भी काम होते थे वो काफ़ी सिक्वेंस में और एक मैनेजमेंट में करते थे। He buttoned his vest from the bottom up instead from the top down because the bottom to top process took him only 3 seconds while the top to bottom took 7. अब यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी चीज़ें फादर के बारे में बताई जा रही है, डैड के बारे में उनके बताया जा रही है। बच्चा कह रहा है कि जो डैड थे, जो शर्ट की बटन होती है वो ऊपर से ना बंद करके, कि कहाँ से बंद करते थे शर्ट की बटन को, नीचे से बंद करते थे। अगर वो नीचे से बंद करते थे बटन को तो उनको सिर्फ 3 मिनट लगते थे शर्ट में बटन लगाने को। अगर वो ऊपर से नीचे की तरफ बटन शर्ट की बंद करते थे तो उनको 7 सेकंड लगते थे, ठीक है, 3 सेकंड की जगह 7 सेकंड लगते थे। तो यहाँ पर वो टाइम बचाने की काफ़ी, अ, अच्छी कोशिश हो रही है, क्योंकि जो उनके फादर थे काफ़ी स्ट्रिक्ट एफिशिएंसी एक्सपर्ट थे, तो वो टाइम बताने, बचाने की कोशिश करते हैं। He even used to shaving brushes to the lather his face because he found that by so doing he could cut 17 seconds of his shaving times. अब यहाँ पे बच्चे फिर से कह रहे हैं कि अगर जो डैड है वो सेविंग करते थे तो वो दो-दो सेविंग ब्रिस्टल से, आ, क्रीम को लगाते थे, ठीक है, बियर्ड पे, ताकि उनका जो टाइम है वो बच सके। For while he tried shaving with 2 razors, और यहाँ पे एक बातें बताई जा रही है कि जो डैड थे उन्होंने कोशिश किया 2 रेजर्स का एक ही साथ यूज करने के लिए, बियर्ड को बनाने के लिए, but he finally gave that up, लेकिन वो नहीं बना चुके, ब-, बना पाए और उन्होंने हार मान लिया। He can save 44 seconds, he grumbled, और उन्होंने कहा कि मैं 44 सेकेंड्स बचा सकता था इससे, but I wasted 2 minutes this morning putting this bandage on my throat. लेकिन उसके बाद से वो कह रहे हैं कि मैंने पूरे 2 मिनट वेस्ट कर दिया अपने गले पर पट्टी लगाते हुए, क्योंकि जब उन्होंने 2 रेजर एक ही साथ यूज किया तो उनकी जो थ्रोट मतलब गला था थोड़ा सा कट लग गया, जिससे ब्लड आने लगा और वो बैंडेज वगैरह करने लगा और जिसमें उनका 2 मिनट टाइम लग गया। It wasn't the slashed throat that really bothered him, यानी ये बहुत ही ज़्यादा स्लाइड का मतलब होता है चीरा, मतलब बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा कट नहीं था कि वो परेशान हो जाए, हल्का सा कट लगा हुआ था। It was the 2 minutes. Some people used to say that dad had, uh, so many children he couldn't keep track of them.
यहाँ पे बच्चे कह रहे हैं कि कुछ लोग कहते थे कि जो डैड हैं, ठीक है, वो सारे बच्चों को मैनेज नहीं कर पाते होंगे क्योंकि इनके पास बहुत ही ढेर सारे बच्चे हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। Dad himself used to tell a story about one time when mother had gone out and left him in change in charge at home. जब कभी कभार मम्मी, यहाँ पे कह रहे हैं बच्चे कि बाहर चले जाती थी तो जो डैड थे हमें कहानियाँ सुनाया करते थे। When mother return, जब मम्मी वापस आ जाती थी, शी आस्क हिम, और वो उनसे पूछती थी, if everything had run smoothly, क्या सब कुछ अच्छा रहा, जो बच्चे थे क्या किसी ने शरारत तो नहीं की। Didn't have any trouble except with that one over there, he replied. उन्होंने कहा कि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, लेकिन एक प्रॉब्लम था, but a spanking brought him into line. But a spanking मतलब पिटाई। Joke particularly if it were on him and even more particularly if it were on mother. This much is certain though, there were two red hair children who lived next door and the Gulliverts are all blondish redheads. यहाँ पे बातें हो रही है कि, कि उनके जहाँ पे ये बच्चे रहते थे उनके घर के बगल में एक नेबर घर था और उस घर में दो बच्चे रहते थे, ठीक है। और यहाँ पर उन बच्चों को डिस्क्राइब किया जा रहा है कि वो बच्चे किस तरह के थे, भूरा, भूरा थे, मतलब कि देखने में किस तरह से, ब्लॉन्डिश रेड हेड्स, मतलब कि यहाँ पर भूरा किस्म थे, मतलब उनके बाल जो थे भूरे थे। Though he was a strict task master within his home, ठीक है, हालाँकि वो काफ़ी अच्छे काम करते थे घर पे रह के। Dad tolerated no criticism of the family from outsiders. जो डैड थे वो किसी से भी नहीं बोलते थे या किसी, किसी को क्रिटिसाइज नहीं करते थे, ठीक है, वो अपने फैमिली में ही मस्त रहते थे, खुश रहते थे। Once a neighbor complained that a Gulliver had used an unprintable word for his son. एक बार क्या हुआ कि किसी ने, उनके पड़ोसी ने डैड से कंप्लेन किया कि गिलीवर्थ नाम का आपका लड़का, अनप्रिंटेबल वर्ड का मतलब होता है यहाँ पर रूड वर्ड, मतलब कि गाली किस्म की, तो वो क्या किया, कंप्लेन किया कि आपका जो लड़का है वो हमारे बच्चे को गाली दिया है, ठीक है। What are the fact of the matter dad, तो what are the fact of the matter, क्या हुआ था? डैड आस्क ब्लेंडली, डैड ने मतलब क्वाइटली मतलब धीरे से पूछा क्या हुआ आखिर में, क्या चीज़ें हुई कि उन्होंने गाली दिया। And then walked away while the neighbour hesitated. और जब नेबर ने नहीं जवाब दे पाया तो वो क्या आप कहाँ पे चले गए, वो चले जाते हैं, दूर चले जाते हैं, मीन्स कि अपने काम में लग जाते हैं। But dad hated unprintable words. लेकिन जो डैड थे जब उन्होंने सुना कि मेरे बच्चे ने गाली दिया तो काफ़ी गुस्से में हो गए। And the fact that he had stood up for his son didn't prevent him for holding an inquiry once he got home. और इसके बाद से जैसे ही वो घर आते हैं, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, वो इंक्वायरी बैठा देते हैं, मतलब सबसे पूछने लगते हैं। And administering a suitable punishment, और इसके बाद से वो सूटेबल पनिशमेंट सारे बच्चों को देते हैं या उन्होंने दिया। Dad was happiest in a crowd, specially a crowd of kids. जो डैड थे बहुत ही ज़्यादा क्या थे, खुश रहते थे क्राउड में। किस तरह क्राउड में, अपने फैमिली के क्राउड में। Whenever he was you would see a string of them trailing him and the one with plenty of freckles were pretty sure to be Gulliver's. यानी जो बच्चे थे बेसिकली वो और उनके जो डैड थे साथ में मिलकर बहुत ही अच्छे से बॉन्डिंग के साथ वो खेलते थे। और मतलब कि string of them trailing him and the ones with plenty of freckles were pretty sure the Gulliver's. यानी जो गिलीवर था, ठीक है, उसके फेस पे क्या था, फ्रिकल्स मतलब होता है small brown spot on the skin. तो यहाँ पे जो गिलीवर होता है वो बेसिकली काफ़ी नॉटी टाइप का लड़का होता है और ढेर सारी गलतियाँ करता रहता है। तो जो डैड थे, ठीक है, वो गिलीवर को बहुत ही अच्छे से पनिशमेंट देते थे, चाहे वो गाली को लेकर हो या किसी चीज़ को लेकर हो। He had a respect for them too and didn't mind showing it. यानी जो डैड थे वो भी काफ़ी रिस्पेक्ट करते थे, ठीक है, बच्चों को, और बच्चे भी जो थे वो रिस्पेक्ट करते थे डैड की। He believe that most adult stop thinking the day they left school and some even before that. वो बिलीव करते थे कुछ ऐसे भी बच्चे होते हैं सोचना बंद कर देते हैं जब वो स्कूल से आते हैं, ठीक है, या जब वो स्कूल जाते हैं। A child on other hand stay impressionable. Impressionable मतलब someone usually young who is easy to influence, impressionable and eager to learn. यानी चिल्ड्रेन को हमेशा क्या होना चाहिए, हमेशा उनको सीखने की कोशिश करनी चाहिए। Catch one young enough, dad insisted, and there's no limit to what you can teach. मतलब कि इसमें कोई लिमिट नहीं है कि आप क्या सीख सकते हैं और क्या किसी को सिखा सकते हैं।
Really it was love of children more than anything else that made him want a pack of his own. मतलब कि बच्चों का प्यार ही था कि वो सारे बच्चों से मिलजुल कर रहते थे और वो उस ग्रुप का ऑनर मानते थे, मतलब कि काफ़ी पहुंचा हुआ इंसान मानते थे, मीन्स बड़े, बड़ा मानते थे अपने आप को उस फैमिली में। हाउएवर, जबकि we children used to suspect though that one reason he had wanted a large family was to assure himself of an appreciative audience even within the confines of the home. With the surrounds, he could always be sure of full of house packed to galleries. हम बच्चे हैं क्या, हम लोग कभी कभार सस्पेक्ट करते हैं, लोगों पर शक करते हैं, ठीक है, कि जो फादर हैं वो बेसिकली इतनी बड़ी फैमिली या जो डैड हैं इतनी बड़ी फैमिली उन्होंने क्यों किया और ये सारी चीज़ें क्या हो रही है, मतलब क्यों हो रही है। लेकिन यहाँ पर बेसिकली जो उनके डैड थे उन सारे बच्चों से इतना अच्छे तरीके से बॉन्डिंग के साथ रहते थे, उन काफ़ी प्यार करते थे, लव करते थे और काफ़ी उन लोगों के साथ काफ़ी सीमित मात्रा में, मतलब एक तरह से जो चीज़ें थी वो एक सीक्वेंस में चलती थी और इसीलिए जो बच्चे थे ना वो भी खुश रहते थे और जो उनके डैड है वो भी बहुत ही ज़्यादा खुश रहते थे। Whenever dad returned from a trip, even if he, uh, if he had been gone only a day, he whistles the family assembly call as he turned into the sidewalk of our large brown home. अब यहाँ पे बच्चे कह रहे हैं कि कभी-कभार जो डैड ट्रिप पे चले जाते थे और ट्रिप से जब वापस आते थे तो वहाँ पर मतलब घर में वो एक विसल सीटी बजाते थे और सारे लोग क्या हो जाते थे, लाइन में लगकर एक जगह असेंबल हो जाते थे उस ब्राउन घर में। The call was a tune he had composed. जैसे ही विसल बजाते थे तो पता चल जाता था कि जो डैड हैं वो हम लोगों के लिए इकट्ठा होने के लिए इन्होंने विसल बजाई है। He whistled it loud and shrill by doubling his tongue behind his front teeth. अब वो सीटी कैसे बजाते थे? दो उंगलियों से, मुंह में दो उंगलियां डालकर वो सीटी बजाते थे। It took considerable effort and dad was who never exercised if he could help it, usually ended up puffing with exhaustion. मतलब कि तो डैड थे जैसे ही वो विसल बजाते थे तो सारे बच्चे दौड़ते हुए एफर्ट के साथ, ठीक है, वो पहुंच जाते थे, एक लाइन में असेंबल हो जाते थे। द कॉल वाज इम्पोर्टेंट. ऐसा लगता था कि जो, अ, जब डैड विसल बजाते थे ऐसा लगता था कि अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हमें जानने को मिलेगी। It meant drop everything and come running. इसका मतलब है कि सब काम छोड़ के वहाँ पे लाइन में लग जाना है।
और disc dire consequences at the first note the gullible children come dashing from all corner of the house and yard. और सारे बच्चे दौड़ते हुए कॉर्नर से जहाँ जहाँ पे थे, बारह के बारह बच्चे जो थे वो एक जगह पे असेंबल हो जाते थे। Neighbourhood dogs barking hellishly converged from block round. जो नेबरहुड यानी इतनी तेज़ी में बच्चे भागते थे कि जो आसपास के जो नेबर में डॉग्स रहते थे वो भौंकना स्टार्ट कर देते थे। Heads popped out from the window of nearby houses. और कुछ लोग जो थे खिड़कियों से आ, हेड को, सर को निकाल कर देखते थे कि सीटी बजी मीन्स विसल बजी है तो जो बच्चे हैं क्यों दौड़ रहे हैं। Dad gave the whistle often. जो डैड थे वो हमेशा सीटियाँ बजाते थे। He gave it when he had an important family announcement that he wanted to be sure everyone would hear. यानी ये विसल जब बजाते थे तब डैड को, जब डैड को बेसिकली काफ़ी ज़रूरी अनाउंसमेंट करना होता था और वो चाहते थे कि जो भी लोग हैं पूरे फैमिली में वो मेरे अनाउंसमेंट को या मेरे नोटिस को सुने। He gave it when he was bored and wanted some excitement with his children. और वो विसल तब बजाते थे जब वो चाहते थे सारे बच्चे इकट्ठा हो जाएं, और जब वो बोर हो रहे होते थे तब भी वो विसल बजाते थे और चाहते थे सारे बच्चे इकट्ठा हो जाएं और कुछ गेम वगैरह खेला जाए। He gave it when he, uh, he had invited a friend home and wanted both to introduce the friend to the whole family and to show the friend and how quickly the family could assemble. यानी वो विसल तब बजाते थे जब कोई गेस्ट हमारे घर आ जाते थे और उनको दिखाने के लिए बजाते थे विसल कि कितने जल्दी हम लोग असेंबल हो जाते हैं पूरे फैमिली के लोग, उनको दिखाने के लिए। On such vacations dad would click a stopwatch. और उस जब कोई आता था, मतलब आ, हम बोल सकते हैं घर में कोई गेस्ट वगैरह, तो उस समय जो डैड थे उनके हाथों में क्या रहती थी, स्टॉप वॉच रहती थी, और वो मिनट को चालू करते थे और टाइम को बताते थे कि कितने टाइम में सारे लोग असेंबल हुए हैं। Which he always carried in his waist pocket. जो स्टॉप वॉच होती थी, ठीक है, वो हमेशा डैडी लेकर अपने पॉकेट में चलते थे। Like most of dad's ideas, the assembly call, while something more than a nuisance, made sense. This was demonstrated in the particular one day when a bonfire of leaf in the driveway got out of control and spread to side of the house. Like the most dad ideas, यानी यहाँ पर जो डैड की आइडिया थी वो उनकी अलग-अलग चीज़ें थी, वो अपने हिसाब से सारी चीज़ें करते थे।
सारी चीज़ें वो असेंबली जब असेंबली में सब लोग आ जाते थे क्या होता था? While something more than a nuisance made sense यानी वहाँ पर सारी चीज़ें वो सेंस में काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन करते थे। This was demonstrated in a particular काफ़ी पार्टिकुलर वे में उसको बताया जाता था सारी नोटिस वगैरह। One day when a bonfire of leaves bonfire of leaves क्या होता है बेसिकली बोन फायर मतलब अलाव, पत्तों में जब आग लग जाती, लग लग गई थी in a driveway got out of control और काफ़ी ज़्यादा आग लग गई spread out of sight of the house और घर के चारों तरफ़ क्या हो गया, जितने भी पत्ते थे उनमें आग लग गई थी। डैड Whistles इसके बाद से जो डैडी थे उन्होंने सीटी बजाई and the house was evacuated in fourteen second और पूरे घर के लोग घर से बाहर निकल जाते हैं पूरे चौदह सेकेंड में। Eight seconds less than the all record यानी हमेशा लोग कितने सेकेंड में आते थे? ट्वेंटी टू सेकेंड में आते थे, लेकिन इस बार सिर्फ़ चौदह सेकेंड में ही सब लोग घर से बाहर आ जाते हैं क्योंकि आग लगी हुई थी। Dad whistles assembly when he wanted to find out who had been using his razors और who had spilled ink on his desk. यानी जब डैड का जो कोई आ, हम बोल सकते हैं जो सेविंग ब्रश होता है उसको यूज़ कर लेता था, उनके ब्लेड को यूज़ कर देता था, उनके रेजर को यूज़ कर लेता था, तो जो डैड थे तब भी असेंबली बुलाते थे और उन बच्चों से पूछते थे कि इसने मतलब कि इस रेजर को या इस चीज़ को किसने यूज़ किया। And he whistle it when he had special job to assign और errands to be run. और वो असेंबली को बुलाते थे जब कभी आ, कोई जॉब यानी काम देना होता था तब भी वो सीटी बजाते थे। Mostly though he sounded the assembly call when he was about to distribute some wonderful surprise. और वो यूजुअली विसल बजाते थे जब उनको कुछ वंडरफुल चीज़ें डिस्ट्रीब्यूट करना होता था, सरप्राइज कुछ देना होता था बच्चों को। With the biggest and best going to the one who reached him first. और सबसे अच्छा सरप्राइज उसको देते थे जो उनके पास सबसे पहले पहुँच जाता था। So when we heard him whistle, जब हम लोग उनकी आवाज़ को, विसल्स को सुनते थे, we never knew, हम लोग को नहीं पता था whether to expect good news और bad, rags और riches, but we did know for sure we would get the bet, get there in a hurry. जब वो विसल बजाते थे तो बच्चे कह रहे हैं कि यहाँ पर मुझे पता नहीं होता था या हम लोगों को पता नहीं होता था कि हमें क्या मिलने वाला है, क्या सरप्राइज मिलने वाली है, हमें बुरी न्यूज मिलने वाली है कि अच्छी न्यूज मिलने वाली है। लेकिन इसके बावजूद भी हमें वहाँ पर ये पता होता था कि हमें जल्दी से वहाँ पर असेंबल होना है। Times as well as we call coming run running to the front of the door, he would start by being stern.
कभी कभार हम लोग दूर के सामने से बहुत तेज से दौड़ते हुए आते थे तो बहुत ही सख्त हम हम लोगों के साथ क्या करते थे, बिहेव करते थे। Let me see your nails all of you, he would grunt with his face screwed up in the terrible frown. और वो गुस्से में कहते थे कि तुम लोग सब लोग क्या करो, अपना नाखून दिखाओ मुझे। Are they clean, क्या सारे नाखून साफ हैं? Have you been biting them, क्या तुम लोग इस नाखून को चबा रहे हो? Do they need trimming, क्या इनको काटना आ, मतलब ज़रूरी नहीं है? तो ये सारी चीज़ें क्या करते थे जो डैड थे वो डांट फटकार लगाते थे। Then out would come leather manicure sets for the girls and pocket knives for the boys. इसके बाद से जो डैड थे वो मैनिक्योर सेट गर्ल्स को देते थे। मैनिक्योर का मतलब होता है जो फिंगर नेल को गर्ल्स कट कट करने के लिए यूज करती हैं। और पॉकेट नाइफ्स किसके लिए था, बॉयज़ को देते थे। और सारे लोग जो थे वो अपने नेल्स की साफ सफाई करते थे। How we loved him then when his frown become a wide grin, मतलब कि वो काफ़ी प्यार करते थे, डांट फटकार लगाते थे, लेकिन वो हमारी भलाई के लिए करते थे और बाद में वो मुस्कुराते थे, स्माइल करते थे। और he would shake hands solemnly all round, और वो हम लोगों से हैंडशेक भी करते थे। And when you took your hand away there would be a nut chocolate bar in it. और कभी कभार वो हम हमसे हैंडशेक भी करते थे और हैंडशेक करने के बहाने हमारे हाथ में क्या देते थे, वो चॉकलेट बार देते थे। और he would ask who had a pencil, और इसके बाद से वो पेंसिल भी देते थे लोगों को, बच्चों को। And then hand out a dozen automatic ones, और वो जैसे ही पेंसिल बोलते थे तो मतलब कि बारह के बारह पेंसिल वो अपने पॉकेट से निकालते थे, वो सारे बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट कर देते थे। Let's see what time is it, he asked once. और एक बार उन्होंने पूछा कि बताओ कितने बज रहे हैं बच्चों से। Out come wrist watches for all even the six week old baby. और उस बार सारे बच्चों के लिए उन्होंने क्या दिया, वॉच दिया, यानी घड़ी दी, कलाई घड़ी। Oh daddy they are just right we would say. और हम लोग thank you बोलते थे डैडी को। And when we would throw our arms around him and tell him how you would missed him, he would choke up and wouldn't be able to answer. So he would rumble our hair and slap our backs instead. यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, व्हेन जब we would throw our arms arms around him, मतलब कि जब हम लोग उनके उनको गले लगाते थे, ठीक है। And tell me how we missed him, और वो हम लोग कहते थे कि बताइए हम लोग कितना मिस करेंगे आपको, ठीक है। He would choke up and wouldn't be able to answer, अब वो हमें कुछ आंसर नहीं देते थे।
So he rumbled out our hairs and slap our backs instead और वो हमारे बाल बाल को यानी सहलाना शुरू करते थे और हमारे पीछे पीठ पे वो एक मतलब कि हल्के से प्यार से वो बैक पे स्लैप करते थे और इसके बाद से हम लोग चले जाते थे। मीन्स कि बच्चे जो थे वो खेलने चले जाते थे। तो यहाँ पे जो, यहाँ पे बताने की जो कोशिश की जा रही है, जो बारह बच्चों को जो डैड है बेसिकली वो काफ़ी प्यार करते हैं किसे? इन सारे बच्चों से और जितने भी काम होती है वो एक सिक्वेंस में और काफ़ी हैंडल करके बच्चों को चलते हैं। यहाँ पर ना ही कोई फाइटिंग कर पाता है या ना ही किसी को कोई गाली दे पाता है और सारे लोग स्टडी करते हैं घर में बैठ के और डिफरेंट सरप्राइजेस मिलती है और सबको एक रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करने पड़ते हैं। सो I hope आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you.